हाय एवरीवन, स्वागत है आपका rs creation study channel में। तो आज हम लोग जिस टॉपिक पे डिस्कस करने जा रहे हैं वो बहुत ही क्रूशियल टॉपिक है, वो है Macaulay minutes on Indian education. मतलब मैकॉले ने जो इंडियन एजुकेशन के ऊपर अपना uh, पत्र लिखा है उसके बारे में पढ़ेंगे हम लोग, वो डिस्कस करेंगे। ये जो डॉक्यूमेंट है ये मोस्ट सिग्निफिकेंट डॉक्यूमेंट माना जाता है हिस्ट्री में, और ये जो डॉक्यूमेंट है इसी को रिस्पॉन्सिबल माना जाता है कि इसी ने इंग्लिश को इंट्रोड्यूस किया है ब्रिटिश इंडिया में। तो आज हम लोग जो इंग्लिश पढ़ रहे हैं वो इसी मैकॉले मिनट्स के मिनट के कारण पढ़ रहे हैं। यही रिस्पॉन्सिबल है इंग्लिश को इंडिया में इंट्रोड्यूस करवाने के लिए, सबसे पहला स्टेप था ये। तो अब हम देख लेते हैं कि इसकी ज़रूरत क्या पड़ी, ये आया क्यों इंडिया में, कि मतलब इन, इंडियनों को क्यों ज़रूरत पड़ी इंग्लिश की, और ये मैकॉले मिनट लिखा क्यों गया। तो क्या था कि जब चार्टर एक्ट आया 1813 में, तो ब्रिटिशर ब्रिटिशर गवर्नमेंट ने बोला कि हम जो है एक लाख रुपए स्पेंड करेंगे इंडियन एजुकेशन के ऊपर जो है ईस्ट इंडिया कंपनी के माध्यम से, ठीक है। तो इसमें क्या हो गया कि ये बोल तो दिया, ये एक्ट तो आ गया, लेकिन कुछ सालों तक जो है कोई कदम नहीं उठाया गया। मतलब वो पैसा कहाँ स्पेंड किया जाएगा, किसको दिया जाएगा, कौन से कॉलेज को दिया जाएगा, एजुकेशन का माध्यम क्या होगा, हिंदी इंग्लिश, तो ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग था। तो अब इसी कारण से क्या हो गया कि इसी की लड़ाई के कारण से भारत के जो लोग थे वो दो गुटों में बन बट गए। एक चाहते थे इंग्लिश मीडियम, इंग्लिश एजुकेशन को मीडियम माध्यम बनाना, और दूसरे चाहते थे कि हिंदी जो हमारी लैंग्वेजेस है संस्कृत पर्शियन वही हमारा एजुकेशन का माध्यम रहे। तो इन दो गुटों के लोगों को बोला गया, एक तो बोला गया ओरिएंटलिस्ट और एक बोल एक को बोला गया एंग्लिसिस्ट। तो ओरिएंटलिस्ट थे वो चाहते थे कि जो हमारी नेटिव लैंग्वेज है संस्कृत और पर्शिया इंडिया की, वही मीडियम रहे हमारी पढ़ाई का। जो एंग्लिसिस्ट थे वो चाहते थे कि इंग्लिश को पूरी तरह से जो है इंट्रोड्यूस किया जाए इंडिया में और जो नेटिव लैंग्वेज है उसमें पढ़ाई ना हो, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में जो है 10 से 20 सालों तक जो है फाइट चली रही, इनकी लड़ाई जारी रही, और बाद में जो है एंग्लिसिस्ट जीत गए जब मैकॉले मिनट आया। तो मैकॉले मिनट की वजह से जो है इंग्लिश एजुकेशन, इंग्लिश को एज अ मीडियम इंट्रोड्यूस किया गया इंडिया में। तो जो ओरिएंटलिस्ट थे फेमस, ठीक है, जिन जो जो चाहते थे संस्कृत और पर्शियन लैंग्वेज ही रहे, वो थे एच एच विल्सन और एच डी प्रिंसेप, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा फेमस ओरिएंटलिस्ट थे। और जो एंग्लिसिस्ट थे उनमें था डेविड हेयर, राजा राम मोहन रॉय को तो आप जानते ही हैं, इनके ऊपर मैंने पूरी वीडियो बनाई है, आप उसको देख सकते हो। इनका बहुत बड़ा हाथ है इंग्लिश को जो है इंडिया में इंट्रोड्यूस करवाने में। और विलियम बेंटिक तब के गवर्नर जनरल, वो भी इंग्लिश को फेवर करते थे, और मैकॉले तो थे ही थे। तो अब देख लेते हैं लॉर्ड मैकॉले कब इंडिया आया और कब इन्होंने ये पत्र लिखा। तो लॉर्ड मैकॉले जो है 10 जून 1834 को इंडिया में आए और as a law member of governor general executive council के मेंबर बन के आए ये, ठीक है। और was appointed as president of the committee of public instruction, तो पब्लिक कमिटी के जो है प्रेसिडेंट बना दिए गए।
तो जो ये जो मैकॉले थे, ये तब के जो गवर्नर जनरल थे ऑफ इंडिया विलियम बेंटिक, उनके बुलाने पर आए थे ताकि ये जो है, ये जो डिस्प्यूट चल रहा है ओरिएंटलिस्ट और एंग्लिसिस्ट के बीच में, इसको जो है सॉल्व कर सके। और जब ये आए तो इनकी, जब ये आए तो इनको तीन मेन मुद्दे दिए गए। उन मेन मुद्दों में था कि जो लिटरेचर है उस लिटरेचर शब्द की व्याख्या करो, करो इस मिनट में, और दूसरा था कि भारतीय विद्वानों की व्याख्या करो कि हम आपके लिए भारतीय विद्वान कौन है, और थर्ड था कि वो जो एक लाख रुपए मिल मिल रही है ग्रांट, उसको उसका व्यय व्यय जो है कैसे करेंगे उसकी व्याख्या कीजिए, उसको कहाँ खर्च किया जाए। तो इस इनको जो है ये मेन पॉइंट दिए गए। तो मैकॉले ने जो है इस मिनट के ऊपर काम किया और इन्होंने जो है अपना ये जो फेमस मिनट है ये 2 फरवरी 1835 को जो है काउंसिल को जो है सबमिट कर दिया, उनके सामने रख दिया, ठीक है। और इसके बाद जो है इसको अप्रूव्ड भी कर दिया लॉर्ड विलियम बेंटिक ने जो है ये जो, और रेजोल्यूशन को जो है पास भी कर दिया 7 मार्च 1835 को। तो 7 मार्च 1835 को ये पास भी हो गया। तो अब हम देख लेते हैं कि मैकॉले ने अपने मिनट में क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए और कैसे उसने जो है ब्रिटिश गवर्नमेंट को और वहाँ के लोगों को जो है यकीन दिलाया कि इंग्लिश जो है इंडिया में इंट्रोड्यूस होनी चाहिए, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू हिम सबसे पहले तो उसने जो है लिटरेचर की व्याख्या दी जो उसको बोला गया था करने के लिए कि लिटरेचर क्या है। तो अकॉर्डिंग टू हिम लिटरेचर उसके लिए सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश लिटरेचर ही था, और जो मतलब वो जो है पढ़े लिखे इंडियन उन्हीं इंडियनों को मानेगा जिनके पास वेस्टर्न साइंस और वेस्टर्न लिटरेचर का नॉलेज होगा। बाकी जो इंडियन लैंग्वेजेस पढ़ेंगे संस्कृत, पर्शियन और ये सारी, तो उनको वो जो है विद्वान नहीं मानेगा और उसको जो है लिटरेचर भी नहीं मानेगा। तो मैकॉले ने उसमें लिखा कि उसके लिए सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश लिटरेचर ही लिटरेचर है, वही लोग पढ़े लिखे होंगे। तो अपने अपने वेस्टर्न कल्चर को उसने जो है सुपीरियर दिखाने की कोशिश की यहाँ पर। और उसने जो है सबसे पहले भारतीय साहित्य का उसने मजाक उड़ाना स्टार्ट कर दिया और उसने ये बहुत फेमस लाइन लिखी कि a single shelf of of good European library was worth the whole native literature of India and Arabia Arabia, ठीक है। तो उसने लिखा कि एक अच्छे यूरोपीय पुस्तकालय की मात्र एक अलमारी ही अरबी और संपूर्ण जो संस्कृत है उसके साहित्य के बराबर है। तो वहाँ की मतलब यूरोप की एक अलमारी ही हमारे इंडिया के पूरे साहित्य के बराबर है। और उसने जो है संस्कृत पर अटैक करते हुए लिखा कि क्या हम ऐसा साहित्य पढ़ा सकते हैं जो कि किसी आ, काम का नहीं है, जिसमें कोई नॉलेज नहीं है, जो कि बहुत ही पुअर है नॉलेज में। और उसने जो है राजा राम मोहन रॉय का पॉइंट भी यहाँ पर उठाया, जो कि राजा राम मोहन रॉय ने बोला था कि आ, जो संस्कृत है वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट लैंग्वेज है, उसमें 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 जो है किसी कोई भी नॉलेज हम जो है स्टूडेंट को दे नहीं सकते हैं, कोई भी यूज़फुल नॉलेज नहीं दे सकते हैं। जैसे हमें साइंस पढ़ानी हो, टेक्नोलॉजी पढ़ानी हो, तो उसके लिए हमें इंग्लिश सीखना ज़रूरी है। तो उसने जो है राजा राम मोहन रॉय का पॉइंट ही यहाँ पर पकड़ा।
और कहा कि क्या हम हिस्ट्री मतलब क्या हम ऐसी हिस्ट्री पढ़ा सकते हैं जहाँ पर सत्तर फीट फीट राजाओं का बारे में बताया गया है। ज्योतिषी ज्ञान जो है वो ऐसा है कि हमारे स्कूल की जो बच्चियां हैं छोटी छोटी जो इंग्लैंड की बच्चियां हैं वो इसके ऊपर हंस पड़ेंगी। और ऐसे भा, भारतीय साहित्य के आ, मतलब इसका जो है पूरी तरह से उसने जो है मजाक उड़ाया। इस तरह से मैकॉले ने जो है इंग्लिश को जो है सुपीरियर दिखाया। अब इसके बाद उन्होंने जो है भारतीय विद्वानों के बारे में कहा। भारतीय विद्वानों के बारे में क्या कहा कि भारतीय विद्वान भी उनकी नज़रों में वही है जो जो इंडियन स्कॉलर जो है जो मतलब लॉक की फिलॉसफी पढ़ता है और मिल्टन की पोइट्री का उसको पूरा का पूरा नॉलेज है, मतलब जो उनके ऑथर को पढ़ता है तो वही उसके लिए जो है इंटेलिजेंट है और वही उसके लिए बुद्धिमान व्यक्ति है। इसके बाद मैकॉले ने जो है डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी अपनाने को कहा। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी है, इसको हिंदी में जो है छनाई का सिद्धांत कहते हैं, ठीक है। मतलब इसमें होता है कि फिल्ट फिल्टर करके एजुकेशन देना एक तरह से। इसमें क्या बोला मैकॉले ने कि हम जो है इतनी सारी जनता को एक साथ एजुकेशन नहीं दे सकते हैं, वो भी इंग्लिश और वो भी एकदम से, ठीक है ना। हम ऐसे प्रोवाइड नहीं करवा सकते हैं कि सबको इंग्लिश पढ़ाना स्टार्ट कर दो, क्योंकि इंग्लिश की जो इंडिया की पॉपुलेशन थी वो बहुत ज़्यादा थी। तो education was provide to small portion of people, तो हम जो है सिर्फ और सिर्फ स्मॉल पोर्शन ऑफ पीपल को ही एजुकेशन देंगे जो कि उच्च वर्ग के लोग होंगे, ठीक है, और मतलब हाई क्लास के जो लोग होंगे पहले उनको एजुकेशन देंगे, फिर वो जो होंगे थ्रू दैम वो लोग जो है एजुकेशन को जो है कन्वे करेंगे, मतलब मासेस में जो बहुत बड़े लेवल पर, फिर वो लोग लोगों को जो है एजुकेट करेंगे, वो लोग जो है इंग्लिश एजुकेशन देंगे लोगों को। तो उन्होंने यहाँ पर सिंपली कहा कि हम ऐसी क्लास क्रिएट करेंगे, a class of person Indian in blood, जो इंडियन होगा ब्लड में, कलर में, बट इंग्लिश इन टेस्ट, मतलब इंग्लिश अंग्रेज होगा टेस्ट में, ओपिनियन में, उसके मॉरल भी हमारी तरह होंगे, उसके इंटेलेक्चुअल भी अंग्रेज अंग्रेजों के होंगे, तो ब्लड और कलर ही इंडियन होगा सिर्फ। तो नेक्स्ट पॉइंट में मैकॉले ने बोला कि जो गवर्नमेंट है उसको जो फंड है, जो फंड का क्या करे, जो फंड है उसको स्पेंड करना बंद कर दे प्रिंटिंग के ऊपर, जो ओरिएंटल वर्क है, मतलब जो संस्कृत में बुक्स छपती हैं, जो पर्शियन में छपती है, उन सब के ऊपर जो है कोई भी पैसा खर्च ना किया जाए और उनको फंडिंग करना जो है बंद कर दी जाए, और जो सारा का सारा फंड है वो सारा का सारा गवर्नमेंट का फंड जो है सिर्फ और सिर्फ इंडियन को जो है नॉलेज देने में जाए, जो कि इंग्लिश लिटरेचर और साइंस के बारे में ही पढ़ाया जाए, मतलब जो इंग्लिश लैंग्वेज में पढ़ाया जाएगा सिर्फ उसी के ऊपर उस पूरे के पूरे फंड का यूज़ किया जाएगा।
तो अब इतने सारे पॉइंट के बाद जो है कुछ लोग जो है मैकॉले के इन पॉइंट से सहमत थे और कुछ लोग सहमत नहीं थे। तो मैकॉले ने जो है कुछ ऐसे पॉइंट भी दिए जो कि सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिश गवर्नमेंट के हक में ही थे, मतलब जो सिर्फ उनके लिए बेनिफिशियल थे। ये कहा मैकॉले ने कि एक तो आपको जो है चीप लेबर मिलेगी, मतलब जो आपका वाइट मैन का बर्डन है वो कम होगा, वेरियस फील्ड से आपको क्लर्क मिल जाएंगे, मतलब छोटी-छोटी जॉब करने के लिए जो कि इंडियन है आप उनको छोटी-छोटी जॉब के ऊपर रख सकते हो और आपका जो है बर्डन कम होगा ईस्ट इंडिया कंपनी का। तो उसके बाद जो है इन्हों-, उन्होंने कहा कि एक तो दूसरा पॉइंट ये है कि इंग्लिश लैंग्वेज के लिए भारतीय जनता जो है खुद ही उनका डीप इंटरेस्ट है, वो खुद ही सीखना चाहती है। जैसे राजा राम मोहन रॉय हो गया, बाकी जितने भी थे वो खुद ही सीखना चाहते थे इंग्लिश को, तो मतलब इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी इंग्लिश इंप्लीमेंट करने के लिए। और भारत का जो उच्च वर्ग है, जो हाई क्लास लोग हैं, वो इस भाषा को यूज़ करते हैं, काफ़ी हद तक यूज़ करते हैं। और ये भाषा जो है हमारे लिए जो है, अ, जो समुद्र है वहाँ के एरिया में ये जो है व्यापार की भाषा बन सकती है बहुत ईजिली, ट्रेड और कॉमर्स की लैंग्वेज जो है हम इसको बहुत ईजिली बना सकते हैं। तो ये सारे पॉइंट दिए मैकॉले ने और इन पॉइंटों को देखने के बाद जो है ब्रिटिशरों को लगा कि इससे तो बहुत फ़ायदा होगा, तो क्यों ना हम इसको इम्प्लीमेंट करवा देते हैं। तो फिर मैकॉले ने भी ये कहा कि ये जो न्यू एजुकेशन सिस्टम हम इम्प्लीमेंट करेंगे इससे ब्रिटिश गवर्नमेंट को कोई हार्म नहीं होगा और ये जो है एफिशिएंसी बढ़ाएगा जो कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी, और हेल्प करेगा उनकी ग्रोथ होने में। तो जो ब्रिटिशर थे वो पूरी तरह से सहमत थे और 7 मार्च 1835 को जो है, अ, लॉर्ड, अ, विलियम बेंटिक ने जो है इस, अ, ये जो मैकॉले मिनट है इसकी सारी बातें मान ली, सारी शर्तें मान ली और जो है इसको जो है इम्प्लीमेंट कर दिया। तो 1835 में जब ये इम्प्लीमेंट हो गया उसके बाद तो हम सब जानते हैं कि इसने क्या किया, he laid the foundation stone of western system of education on the Indian soil. तो इंडियन सॉइल के ऊपर जो है वेस्टर्न सिस्टम ऑफ एजुकेशन का इसने जो है एक तरह से आरंभ कर दिया, स्टार्ट कर दिया। इंग्लिश हर जगह पढ़ाई जाने लगी, चाहे वो स्कूल हो कॉलेज हो, हर जगह यूज़ की जाने लगी, एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क में यूज़ की जाने लगी। और आज हम देख रहे हैं जो इंग्लिश आज हर जगह यूज की जाती है, सारे डॉक्यूमेंट में यूज़ की जाती है, वो सब कुछ जो है मैकॉले के बदौलत ही है, ठीक है। तो यही मैन था जिसके कारण आज हम लोग इंग्लिश पढ़ रहे हैं। और इसने जो है ओपन किए डोर वेस्टर्न साइंस और लिटरेचर के लिए फॉर ऑल द इंडियंस, ठीक है। इसके बाद इसने जो है जो ओरिएंटलिस्ट और एंग्लिसिस्ट के बीच में कंट्रोवर्सी चल रही थी, जो फाइट चल रही थी, उसके ऊपर जो है, अ, रोक लगा, मतलब वो जो है एंड कर दी, ख़त्म कर दी। और बाकी जो है जो धार्मिक शिक्षा दी जाती थी इंडिया में उसके ऊपर भी, अ, रोक लगाई, अ, इस मैकॉले मिनट, अ, के आने के बाद। तो ये था Macaulay minutes, Macaulay minute 1835 में जो इम्प्लीमेंट हुआ था, ठीक है। तो I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अच्छे से समझ में आया होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you for watching my video. मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.